जय एक मूर्ति खरीद रहा है। मूर्ति का दाम पी रुपए है और इस पर जय को 25 प्रतिशत टैक्स का भुगतान भी करना है। दिए गए व्यंजकों यानी कि एक्सप्रेशंस का उनके अर्थ के आधार पर मिलान करें। और यह भी बताया गया है कि एक विवरण या डिस्क्रिप्शन के लिए एक से अधिक व्यंजक हो सकते हैं। यहाँ पर टैक्स के बिना मूर्ति का मूल्य पूछा गया है। प्रश्न में बताया गया है कि मूर्ति का दाम पी रुपए है। यह पी यहाँ पर है। यहाँ पर जय द्वारा दिए गए टैक्स के बारे में पूछा गया है। वह 25 प्रतिशत टैक्स का भुगतान करता है। मूल्य चाहे जो भी हो, उसे मूल्य के 25 प्रतिशत टैक्स का भुगतान करना है। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी चीज़ का 25 प्रतिशत शून्य दशमलव पच्चीस के ही समान है, इसलिए उसके द्वारा मूर्ति पर दिए जाने वाला टैक्स है शून्य दशमलव पच्चीस गुणा पी। यहाँ पर पूछा गया है कि जय मूर्ति के लिए कुल कितनी राशि का भुगतान करेगा, तो उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली कुल राशि है मूर्ति का दाम यानी कि पी जमा टैक्स यानी कि शून्य दशमलव पच्चीस पी। यह व्यंजक यानी कि एक्सप्रेशन यहाँ पर है। मूर्ति के लिए पी जमा टैक्स के लिए शून्य दशमलव पच्चीस पी। आप इसे एक पी जमा शून्य दशमलव पच्चीस पी के रूप में भी देख सकते हैं, जो कि एक दशमलव पच्चीस पी के समान है। इसलिए एक दशमलव पच्चीस पी भी सही है और ये तीनों किसी भी श्रेणी में फिट नहीं होते हैं, इसलिए हम इन्हें नॉट यूज्ड बकेट में डाल देते हैं। अपने उत्तर की जाँच कर लेते हैं और ये सही है।